हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-03 Histography इतिहास लेखन का यूनिट सेवन की बात करने वाले हैं। यूनिट सेवन के अंदर हम पढ़ेंगे कि इस पूरे यूनिट के अंदर में कितने लेसन्स बनते हैं और इन लेसन्स के बेसिस पे किस तरह के टॉपिक्स को हम पढ़ सकते हैं, क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं। और इसका बेनिफिट ये होने वाला है कि आपको एक छोटी सी वीडियो के अंदर में ऑलमोस्ट एक रफली एक आइडिया मिल जाएगा कि ये चैप्टर इंपॉर्टेंट है, इस चैप्टर में से इस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं, हमें ये क्वेश्चन को पढ़ना चाहिए, ये क्वेश्चन हमारे एग्जाम में आ सकता है। तो बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है। एक सजेशन रहेगा आप सभी Students के लिए, अगर आप MA History के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, अच्छे नंबर लाना चाहते हो, तो लास्ट फाइव ईयर की एक वीडियो बना रखी है मैंने, ठीक है, जिसके अंदर मैं हर एक सब्जेक्ट का जो MA History का है, MHI-01 से लेकर MHI-010 तक के सभी का लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा आपको, ठीक है। उसको, उसकी वीडियो को जरूर देखें, लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर की सॉल्व है क्वेश्चन पेपर, और आपको एक आइडिया मिलेगा कि किस तरह से सिलेबस आपका पूरा है और ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट सिलेबस आप उस एक वीडियो की मदद से आप सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस यूनिट को, यूनिट नंबर सेवन, ठीक है, MHI-03 का, जिसके अंदर हम बात करेंगे भारतीय इतिहास लेखन की विभिन्न दृष्टिकोण, ठीक है। वहाँ पे विषय टू, मतलब इससे पहले हमने यूनिट फर्स्ट कर चुके हैं यूनिट सिक्स के अंदर में, और आज हम विषय टू के बारे में यहाँ पे बात करेंगे। तो मतलब भारतीय इतिहास लेखन किस प्रकार से लिखे गए, उसके अलग-अलग दृष्टिकोण क्या थे, उसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले आता है चौबीसवां चैप्टर जो हमारा आएगा ट्वेंटी फोर, जहाँ पे हम बात करते हैं जनोमुखी इतिहास। जनोमुखी इतिहास है क्या? तो जनोमुखी इतिहास क्या है, एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। इसका बेसिस क्या है जनोमुखी इतिहास लेखन लिखने का? यहाँ पे आम जनता को, आम जनता को आधार बना के जो इतिहास लिखा गया ना, जहाँ पे आम लोगों की बात की गई, किसान की बात की गई, मजदूर की बात की गई, ठीक है, तो उसके ऊपर में जो लिखा गया ना, ठीक है, उसको हम जनोमुखी इतिहास कहते हैं। नॉर्मली इतिहास लेखन में देखा गया कि राजाओं की बात की गई कि रा, ये राजा था, उसका प्रशासन काल में ये था, इस तरह की व्यवस्था थी, इस तरह से व्यापार होता था, इस तरह से प्रशासन व्यवस्था थी, पर वहाँ पे जो जनता थी उसके बारे में बात नहीं की गई, ठीक है। तो वहाँ पे जनोमुखी इतिहास लेखन का यहाँ रोल रहता है। टॉपिक यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये बनकर आता है, जनोमुखी इतिहास लेखन क्या है बताइए, वो आप यहाँ पे डिफाइन करोगे। दूसरा यहाँ पे जो चैप्टर हम बात करते हैं पच्चीसवां चैप्टर का, निम्न वर्गीय प्रसंग क्या है या सबाल्टर्न अध्ययन क्या है, इसके बारे में आ जाता है। तो क्वेश्चन अगर आ जाए आपका, निम्न वर्गीय प्रसंग क्या है, निम्न वर्गीय अध्ययन क्या है या सबाल्टर्न अध्ययन क्या है, या रंजीत गुहा की विचारधारा क्या है, तो यहाँ पर आपको ये वाला जो टॉपिक है उसको डिफाइन करना है। यहाँ पे निम्न वर्गीय मतलब क्या, एक जो ऊपर में मैंने बात करी ना कि यहाँ पे आम जनता का इतिहास के लेखन की बात नहीं की गई, तो यहाँ पे निम्न वर्गीय के अंदर में थोड़ा सा लिखने के तरीकों के अंदर में चेंजेस किया गया, ठीक है। यहाँ पे ये कहा गया कि बाकी चीज़ों की तो बात करते हैं हमेशा, पर हम निम्न वर्ग की बात नहीं करते, छोटा जो वर्ग है उसकी बात नहीं करते, छोटे समूह की बात नहीं करते, ठीक है। तो निम्न वर्ग की यहाँ पे बात की जाती है। रंजीत गुहा का यहाँ पे इसकी शुरुआत करने में, इस विचारधारा का जो शुरुआत है या जनक के तौर पर रंजीत गुहा को माना जाता है, यहाँ उनका योगदान रहा। तो किस तरह से वहाँ पे निम्न वर्गीय प्रसंग है वो किस तरह से बताता है, रंजीत गुहा ने क्या बोला है, उसको यहाँ पे डिफाइन करना है। पिछले साल भी ये वाला क्वेश्चन आया हुआ था, निम्न वर्गीय इतिहास क्या है, क्या है, या फिर सबाल्टर्न अध्ययन क्या है, तो इसको आप जरूर पढ़िएगा, यहाँ पे इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है।
अगला जो चैप्टर है छब्बीसवां, आर्थिक इतिहास। आर्थिक आधार पर इतिहास लेखन क्या है, जैसे भारत का आर्थिक इतिहास क्या है, ठीक है, या फिर उपनिवेशवादी टाइम पीरियड के अंदर में आर्थिक इतिहास किस प्रकार का रहा, राष्ट्रवादियों ने किस प्रकार का आर्थिक इतिहास देखा। तो देखो राष्ट्रवादियों ने ये देखा कि वो जो ब्रिटिश थे, जो उपनिवेश जिसके भारत बना हुआ था ईस्ट इंडिया कंपनी के, तो धन का निकासी कर रहे थे, ठीक है, तो भारत को धीरे धीरे कंगला कर रहे थे। किस तरीके से वो आर्थिक आधार पर उन्होंने विश्लेषण किया उसको बताना है राष्ट्रवादियों के द्वारा। भारत का जो आर्थिक इतिहास है आपके हिसाब से किस तरह से दिखता है, किस तरह से अलग अलग इतिहासकारों ने उसको डिफाइन किया है, वो आपको यहाँ पे बताना है। उपनिवेशिक आधार पर जो उपनिवेश वाले लोग थे, ठीक है जी, ईस्ट इंडिया कंपनी के आधार पर भारत का आर्थिक इतिहास किस प्रकार का रहा, उन्होंने किस दृष्टिकोण से देखा, उसको यहाँ पे डिफाइन करना है। तो तीन अलग अलग दृष्टिकोण के हिसाब से अलग अलग इतिहासकारों का, उपनिवेशवादियों का, राष्ट्रवादियों का, यहाँ पे उनके आधार पर यहाँ पे राष्ट्रवादी दृष्टिकोण को यहाँ पे बताना है, आर्थिक दृष्टिकोण को बताना है। सॉरी, ये चैप्टर उतना कुछ खास नहीं है, बट फिर भी एक बार पढ़ लीजिएगा रफली, जिससे आपको आइडिया मिले और आप उसको अच्छे से कर सको। चैप्टर नंबर ट्वेंटी सेवन की बात करूँ तो यहाँ पे किसान और मजदूर की हम बात करते हैं। यहाँ पे नॉर्मली टॉपिक बन जाता है किसान और मजदूर की इतिहास लेखन किस तरह का था, किस तरह से लिखा गया, भारत के अंदर में स्थिति किस प्रकार की थी, किस प्रकार से उनका यो रोल रहा इतिहास लेखन के अंदर में, तो ये रहता है। नीचे के जितने भी चैप्टर हैं सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, कुछ खास चैप्टर नहीं है, ठीक है, उनके अंदर में जो चैप्टर है उसी के बेसिस पे ही है। जैसे यहाँ पे अट्ठाईसवां चैप्टर है आपका, जाति, जनजाति और लिंग भेद, ठीक है, जाति के आधार पर किस तरह था, जनजाति के आधार पर किस तरह था, ठीक है, जो कबीले हुआ करते थे उनकी इतिहास लेखन में क्या ये रोल रहा, ठीक है, तो वो यहाँ पे आपको डिफाइन करना है। धर्म और संस्कृति, जहाँ पर इतिहास लेखन लिखा गया धर्म को आधार बनाकर, संस्कृति को आधार बनाकर, वो विज्ञान और पर्यावरण के आधार पर किस तरह से लिखा गया इतिहास लेखन, इसके बेसिस पे ये सारी चीज़ें रहती हैं। तो नीचे वाले चैप्टर तो कुछ खास नहीं है, कई बार मैंने इसके क्वेश्चंस रिपीट होते हुए नहीं देखे। मेनली अगर इसके अंदर मैं बात करूँ इस यूनिट सेवन के अंदर में, तो चौबीसवां चैप्टर, पच्चीसवां चैप्टर मोस्ट इंपॉर्टेंट है, छब्बीसवां चैप्टर को आप पढ़ सकते हो, बाकी सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस कुछ खास है नहीं, बट रफली आप एक बार देख लीजिएगा कि ये चीज़ें यहाँ पे हैं, ठीक है। तो ये पूरा यूनिट रहने वाला है। यहाँ पर आपका M A history M H I zero three histography इतिहास लेखन का खत्म हो जाता है चैप्टर सारे। आई होप सो आपके लिए बेनिफिट होगा ये सारी वीडियो, जितनी भी मैंने यूनिट सेवन सात वीडियो बनाई है सारी आपके लिए बेनिफिट होंगी, ठीक है। अगर कहीं पे कुछ डाउट होता है, कुछ समझ में नहीं आ रहा, तो डिस्क्रिप्शन में जाना है, सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिंक्स दिए हुए हैं, वहाँ से डायरेक्टली ज्वाइन करके मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हो, अपना डाउट सॉल्व कर सकते हो और बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है आपको उससे। और कोई भी अगर आपकी तरफ से कोई सजेशन हो हमारे लिए तो आप हमें सजेस्ट कर सकते हो कमेंट करके। और दोस्तों एक मेनली आपको मैं अपने दिल की बात बताऊं तो हर एक चीज़ के पीछे एक कुछ ना कुछ मोटिव होता है। मैं वीडियो बना रहा हूँ, सुबह सुबह मैं उठकर आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ, सारा काम छोड़कर, अपनी स्टडी को छोड़कर। तो मोटिव क्या है कि यार आप, आप मुझे सपोर्ट करोगे। आप वीडियो देख रहे हो, आपका मोटिव क्या है कि आपको मेरी वीडियो से कहीं ना कहीं हेल्प मिलेगी, ठीक है। तो उस हिसाब से यार सपोर्ट भी कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, सभी दोस्तों तक हमारे वीडियो का लिंक पहुंचाइए, ठीक है, जिनको ज़रूरत है उनको हेल्प कीजिए, ठीक है। और अगर आप इसी वीडियो के लिए अगर आपको क्लासेस लेने जाते हो, जिस तरह की मैंने क्लासेस ली थी, पढ़ी थी, या फिर मैंने पढ़ाया जिन बच्चों को, बहुत हाई पेड क्लासेस होती हैं, आप बहुत सारे बच्चे अफोर्ड भी नहीं कर पाएंगे, जो व्यूअर्स हैं वो बहुत सारे बच्चे अफोर्ड नहीं कर सकते जितनी फीस होती है MA History क्लासेस की, ठीक है।
तो आपको फ्री में मिल रही है, उसको कदर कीजिए, उसको लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए, हमें भी मोटिवेट कीजिए। आपके एक एक शेयर एक एक लाइक से हमें मोटिवेशन होती है कि हाँ यार कोई बच्चा तो है जिसको हम बेनिफिट कर रहे हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है, हेल्पफुल लग रही है तो कमेंट करके बताइए, थैंक यू बोलिए। थैंक यू सो मच मेरी तरफ से आप सभी स्टूडेंट्स को। अगर आप देख रहे हैं वीडियो को तो bye bye, take care, all the best आपके एग्जाम के लिए, and thank you so much.